नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे कि आप कैसे पता करेंगे आपके आधार कार्ड के साथ कितना SIM Card एक्टिवेट है, कितना मोबाइल नंबर अभी चल रहा। Government of India telecom department ने एक नया अपडेट लाया सभी के लिए। बहुत ही अच्छा अपडेट है कि आप घर बैठे ऑनलाइन पता कर सकते हैं आपके आधार नंबर के साथ कितना मोबाइल नंबर एक्टिवेट है, कितना मोबाइल नंबर अभी चल रहा। क्योंकि अभी फ्रॉडिंग बहुत सारा हो रहा कि दूसरे का नाम से सिम खरीदा जा रहा, दूसरे से फ्रॉड किया जा रहा है। ऐसे में आप खुद से ऑनलाइन अभी पता कर सकते हैं कि आपके आधार कार्ड में कितना मोबाइल नंबर एक्टिवेट है, कितना SIM Card चल रहा। अगर आप देखते हैं कि कोई ऐसा नंबर है जो आपका नहीं है लेकिन आपका आधार कार्ड से लिंक है, तो उसको आप अभी यहीं से ऑनलाइन डीएक्टिवेट के लिए रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। तो इसका फुल प्रोसेस इस वीडियो में बताऊंगा, तो वीडियो को आप लोग लास्ट तक जरूर देखिएगा। अगर वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड ग्रुप में वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि ये नया अपडेट है, सभी को नहीं जानकारी है तो फ्रेंड ग्रुप में जरूर वीडियो को शेयर कीजिएगा। चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा नया नया अपडेट पाने के लिए। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे इस वेबसाइट का लिंक दे दिए हैं, पहले वीडियो को एक बार देख लीजिए क्या प्रोसेस है, उसके बाद डिस्क्रिप्शन वाला लिंक पे आके जरूर चेक करेंगे। तो वीडियो वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे जैसे क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, how many sim card on my Aadhaar card. तो यहाँ पर आना है, तो हिंदी में यहाँ पर जानकारी दिया गया, आके आप लोग चेक कर सकते हैं। और इसका स्टेप भी दिया गया कि कैसे आप लोग को चेक करना है, ठीक है। देख सकते हैं इस प्रकार आप लोग का शो करेगा कितना मोबाइल नंबर एक्टिवेट है, ठीक है, अभी चल रहा है। अगर कोई नंबर अगर आपका नहीं है लेकिन आपके आधार कार्ड से दिख रहा है तो उसको यहाँ से आप रिक्वेस्ट भी डाल सकते हैं। उसके लिए क्या करना है, स्टेप बताया हुआ आके जरूर चेक करेंगे। और यहाँ पर क्लिक here में क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक here में क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा, T A F C O P portal, ठीक है। ये जो टेलीकम्युनिकेशन डिपार्टमेंट के द्वारा बनाया गया नया पोर्टल है। यहाँ पर मांगा जा रहा है इंटर योर मोबाइल नंबर, तो यहाँ पर इंटर योर मोबाइल नंबर आपको अपना मोबाइल नंबर डालना है। जैसे मोबाइल नंबर डालेंगे और रिक्वेस्ट ओटीपी करेंगे तो आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा। अगर सिम आप ही का आधार से खरीदा गया है, जिनके आधार से जिस नंबर पे ओटीपी लाएंगे उनका डिटेल्स पूरा दिख जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर मोबाइल नंबर को फिलअप करेंगे, रिक्वेस्ट ओटीपी करेंगे, आपके मोबाइल पे ओटीपी आएगा। उसके बाद ओटीपी को फिलअप करके जैसे ही वैलिडेट करेंगे उसके बाद आपको पोर्टल शो हो जाएगा कि आपके मोबाइल नंबर के साथ मतलब कितना नम आपके जो आधार नंबर है, जिस मोबाइल पर अभी ओटीपी लगाएं उस मोबाइल जिनका नाम से रजिस्टर्ड है उनका नाम से जितना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा सब कुछ वहाँ पर शो करेगा, चार है पाँच है सब दिख जाएगा। तो आपके नाम से अगर ये सिम, जो सिम से आप ओटीपी मंगा रहा है वो आपके नाम से खरीदा गया है तो वो सब दिख जाएगा, या फिर किन्हीं और का आपके फादर के या फिर मदर के नाम से खरीदे तो उसी आधार से कितना मोबाइल नंबर एक्टिवेट है वो शो हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे शो हो जाएगा तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन होगा जहां पर मोबाइल नंबर दिखाई देगा। उसके बाद यहां पर ट्रैकिंग और कैंसिल का ऑप्शन आएगा और यहां पर देख सकते हैं ऑप्शन भी दिया गया कि अगर आपका ये सब मोबाइल नंबर नहीं है, इनमें से कोई ऐसा नंबर अगर चार में से चार दिखे, पाँच दिखे, एक दिखे, दो दिखे, अगर आप ही का है तो ठीक है, आप चेक कर लिए। लेकिन ऐसा हो सकता है कि आपका वो नंबर नहीं है, कोई भी एक नंबर जिसका लास्ट डिजिट दिख रहा है ये आपका अगर नहीं है, तो आप बगल में जो टिक करने का ऑप्शन है वहाँ पर टिक कर सकते हैं। और टिक करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं लिखा हुआ है, यहाँ पर दिया गया this is not my number. तो अगर आपका नहीं है तो उसको टिक करके this is not my number click करेंगे और यहाँ पर रिपोर्ट कर देंगे। जैसे रिपोर्ट करेंगे तो आपको एक यहाँ पर कंप्लेन नंबर भी मिल जाएगा, या फिर अगर आपको आप ही का नंबर है लेकिन वो नंबर नहीं चल रहा, ठीक है, एक्टिवेट नहीं है, आपको बंद कर देना है, वो नंबर आपका आपको यूज नहीं करना, तो उस केस में आप टिक करके यहाँ पर नॉट रिक्वायर्ड का ऑप्शन आएगा, नॉट रिक्वायर्ड में क्लिक करेंगे और रिपोर्ट में जैसे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर बताया जाएगा your report submitted, tracking ID आपको मिल जाएगा। उससे क्या होगा, आप ट्रैक कर सकते हैं आपका रिक्वेस्ट कितना दूर है। उसके बाद यहीं पर ऑप्शन में आ गया आपका ट्रैकिंग और कैंसिल का ऑप्शन, वहाँ पर जो ट्रैकिंग आईडी दिया जाएगा उसको आप ट्रैक कर सकते हैं, ठीक है। ट्रैक जैसे करेंगे तो आपका यहाँ पर दिखा दिखाई देगा कि मोबाइल नंबर अभी जैसे आप कंप्लेन करेंगे तो तुरंत ही नहीं होगा, तो पेंडिंग दिखेगा, दो चार दिन बाद ट्राई करेंगे, देखेंगे क्या शो कर रहा है। अभी नया नया पता चल रहा है, नया नया पोर्टल है तो अभी पेंडिंग शो कर रहा है, दो चार दिन बाद पता करते हैं, तो जो भी अपडेट आएगा मैं आप लोग को अपडेट कर दूंगा, ठीक है। तो इस प्रकार आप लोग चेक कर सकते हैं आपके आधार नंबर के साथ कितना मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, कितना मोबाइल नंबर चल रहा है, ठीक है।